सर्दी आ गई है यानि वह दिन जब फैशन होता था बहुती असान टी-शिर्ट निकाली शर्ट निकाली पेर अप करी विद चीनोर्स और जीन्स और निकल पड़े वह जा चुके हैं सर्दी आ गई है तो ठंड से भी बचना है स्टालिश भी दिखना है सेक्सी भी दिखना है और हमें यह सब करना है इन अब बजट क्योंकि जो हमारे सर्दी कोई कपड़े हैं वो समस के अकॉर्डिंग थोड़े से नहीं जादा महेंगे होते हैं सब्सक्राइब बजट करने वाले हैं अब बजट से हमारा मतलब आप लोग को सस्ते ब्रैंड बताना बिल्कुल भी नहीं है इस वीडियो में आपको ऐसे वर्साटाइल आउटफुट बताने वाले हैं जिनको आप लोग अलग अलग तरह से स्टाइल करके मुल्टिपल लुक्स क्रियेट कर पाऊगे और उन उसको आप लोग बहुत एजली पहन सकते हो तो बहुत कॉलेज, तो यो काशुल आउटिंग, तो यो पार्टीज, तो यो देट्स तो भाई कौन सी जाकेट, किस कलर की जाकेट, किस तरह किसे स्टाइल करें और कहां से खरीज सकते हैं ये सब कुछ हमने इस वीडियो में डिटेल में डिसकस कर रहा है, so make sure that you stay connected till the end because last minute एक announcement भी करी है also अगर आप भाई के चानल पर नए हो, तो भाई बिना time waste करें, जल्दी से चानल को subscribe कर दो and hit the bell icon if and only if you want to be the best version of yourself in the daily affairs of life तो मैं शुरू करते हैं हमारी jacket number one के साथ ने, which are your denim jackets and my denim jacket वो गली jackets होती है, जिनका material होता है हमारी jeans के जैसा and I'm pretty sure कि आप लोग को पता है कि denim jacket कौन सी वाली होती है and या denim jacket में ना, एक color, blue color, लोग बहुत जादा खरीते हैं and वो बहुत जादा common हो चुका है तो यार मैं चाता हूँ कि आप लोग ना, थोड़ा सा हट के लगो तो भाई, आप लोग को different colors recommend करने वाला है जिसमें number one is tan color की denim jacket and यार, जो मैंने इस video में jacket पहनी है, this one is from roadster and भाई, बहुत ही versatile jacket है, अंदर light colors पहन लो black t-shirt पहन लो, black denim's पहन लो साथ में तो भाई, ये jacket जो है ना, वो आपकी बन जाएगी from a casual jacket to a casual party wear jacket next level बन सकता है लुक तो चलो भाई, आते हैं हमारे second color पर which is olive green, बहुत जादा वो versatile चाहे नहीं है लेकिन, जो इस jacket की grace है ना, it is outstanding मानो कि नहीं आप लोग मेरी बात, last year मैंने एक video बनाई थी जिसमें मैंने इस jacket को cover कर रहा था and मुझे आज तक DM आते हैं कि नितन भाई हमें इस jacket का link दे दो लेकिन आन में में लिंक नहीं है क्योंकि मैंने इस jacket को offline करीता था but कोई टेंशन वाली बात नहीं मेरे दोस्त क्योंकि भाई को link मिल गया है of a similar jacket and उसको मैं already description box में mention कर चुका हूँ so you guys can check it out from there तो अब हाते हैं styling पर olive green dark color है तो contrasting color के जो looks से हैं वो जादा चलेंगे तो इसमें आप लोग olive green jacket को style कर सकते हो with a white hoodie or t-shirt second one आपको हो सकता है mustard hoodie or t-shirt जैसे मैंने आपे पहन ली आप लोगो दिखाने के लिए other than this आप लोग एक light brown color की hoodie आपे t-shirt भी पहन सकते हो dark colors के साथ में पेर करना हो then you can go for colors like black or coffee brown थोड़ा सा monochrome type हो जाएगा but it'll look really very good and दोनो colors को मेरे recommended अपार्ट रूम जरूरा थोड़ा सा कॉमन जरूरा अंडर्साइब इस वरी वोसटाइब आइस अपार्ट रूम दिस रस्च कलर की डेनिम जाकेट है ना आज बहुत रही है तो दाट इस अनदर रिलिए और ऑप्शन पर यूँ अपार्ट रूम दाइट तो भाई मेरे जो recommended options हैं अब आते हैं मारी जाकेट नमबर टू पर विचा यूर बॉमबर जाकेट्स तो बॉमबर में ना दो तरह की जाकेट्स आती है एक वो होती है जो कि बिल्कुल पतली सी होती है उनकी फॉल भी अच्छी नहीं आती उनकी फॉल भी अच्छी आएगी and they will look good on you जैसे मैंने आपर ब्राउन गलगी बॉमबर जाकेट्स पहनी हुई है I got this one from Zara यार इस पे जो stitching का डिजाइन है वो मुझे बहुत जादा पसंद आया और इस particular design को particular color को आप लोग contrasting colors के साथ में pair up कर सकते हो जैसे white हो गया, mustard हो गया, light one हो गया and dark colors में of course you can go ahead with black जाकेट की colors के बात करें तो यार इसमें मैं आप लोग को recommend करूँगा black, navy blue, white, चाहे off white हो गया फिर milk white हो दोनों अच्छे लगेंगे and brown जैसे मैंने हापे पहना हुआ है the best part is इस सारे colors में बहुत बहुत सटाइल है तो आप लोग इनको अलग-अलग colors के साथ में style कर सकते हो and you can create multiple looks out of it and भाई मेरे को brown वाली के लिए भी भाई सारे लोगों ने बोला कि नितिन भाई हमें इसका भी link दे दो भाई मेरे को brown का link तो नहीं मिला लेकिन black का link मिल गया है navy blue का मिल गया है तो उनका जो link है में नीचे description box में mention कर दिया है you guys can check it out अब आते हैं हम लोग हमारी jacket number 3 पर which are padded and down jackets looks के बारे में बात करें तो down jackets and padded jackets दोनों के looks में हमें ज़्यादा difference देखने को नहीं मिलता but अगर मैं brief में आप लोग को बता हूँ तो इस दोनों जैकेट्स हो है ना हमें bomber jacket से थोड़ी से ज़्यादा quilted नजर आती है but the details there very very important सबसे बहले बात करूंगा down jackets की properties के बारे में तो जो down jackets होती है ना उनके अंदर filling होती है ducts तिया फिर गीस के feathers की जो कि आपको अंदर से काफे जादा warm रखती है and यह होती है light weighted but usually water resistant नहीं होती also अगर एक बारी गीली हो जाए ना जो एर इने सुखने में काफे जादा time लगता है क्योंकि इनके अंदर होते है feathers and down jackets के जो material है वो होता है काफे light weighted तो आपको इनको ना काफी high maintenance पर रखना पड़ेगा कि कहीं damage ना हो जाए whereas जो parrot jackets और puffer jackets होती है उनके अंदर की filling होती है of the same material जिस वरे से वो थोड़ी से ना जादा भारी होती है as compared to down jackets but usually जो parrot jackets है they are water resistant unlike down jackets and उनको जादा maintenance की जरोष भी नहीं होती तो भाई मैंने दोनों के properties जो आपको लोग को बता दी है आपको जो ठीक लगे आपको जो लगता है में लिए जादा suitable है आप वो ले सकते हो and भाई मैं तो आप लोग को दोनों ही दिखाने वाला हूँ तो जुमारी पहली jacket है वो है ultra light down jacket from uniqlo and भाई यह actually इतनी जादा light weight है कि भाई तो मेरे को पहन के लगा कि मैं हमा में न उठ जाँ okay I know की PG था बट नवर माईंड भाई का चलता है and यार जगे ना actually काफी जादा मौम है and this one is beige in color तो मैंने इसको style कर रहा है with a white hoodie, blue denims and white sneakers and यह color भी काफी versatile है तो आप इससे बहुत सारे looks create कर पाऊगे and मेरे दोस्त इसमें अगर आपने all blacks पहन लिनी है तो by god बहुत ही बढ़िया look लगने वाली है चले आर नेक्स jacket पर आते है which is the grey parrot jacket and यार यह भी मैंने ली है from roadster and guys मैं आप लोग एक चीज बोलना भूल दिया यह जाकेट्स है ना parrot jacket हो गई हमारी down jacket हो गई यह usually पहनी जाती है hill station में क्योंकि हमाँ पे ठंड जादा पढ़ती है तो अगर आपने दो लेर अंदर और पहनी हुई है ना and उपर आपने पहनी हुई यह वाली jacket तो आप लोग easily मेरे हिसाब से मैंने सीन से मैंने चार डिग्री तक के ठंड जो है वो झेल सकते हो फिल से पहनने के लावा अगर आपको street styling पसंद है या फिर वो wrapper type bulky jackets वाले look अगर आपको पसंद है then my friend parrot jackets and down jackets are made for you coming back to our grey parrot jacket तो यहाँ पर आमने इसको style कर रहा है with our all blacks आप लोग देख सकते हो कि elegant के साथ में यहाँ the same time bold भी लग रहा है talking about the colors apart from grey तो यार मैं आप लोग को चीज़ बताना चाहूंगा जैसे जैसे आप लोग थोड़ी superior quality की तरफ मूव करोगे ना वैसे वैसे parrot jackets and down jackets prices बढ़ते जाएंगे तो मैं आपको advice रहूँगा to go for a decent quality jacket and colors में recommend करूँगा grey, black and beige because versatility point of view से इन तीनों colors को pair करने में with other colors आपको कोई भी issue नहीं आने वाला है and another thing, bomber jacket आप जिस भी color के लेते हो उस same color की आपको padded jacket or down jacket बिल्कुल भी नहीं लेनी वरना वो थोड़ा same same हो जाएगा तो अब आते हैं हमारी jacket number 4 पर which are your blazers and भाई मेरे हिसाब से ना आपके wardrobe में at least 2-3 blazers तो बिल्कुल होने चाहिए and I know कि बाप लग कोगे कि नितन भाई budget fashion के बारे में बात तो रही थी 2-3 blazer कितना पैसा खर्च हो आओगे कहां से लोगा थे पैसे मैं बड मेरे दोस्त बिल्कुल भी कोई फाल्तू खर्चा नहीं होगा एक एक पैसा हम लोग इसमें भी बचाने बाले हैं अब पूछो कैसे आपकी घर में शादी आती है बस end of story आज से यही गलती हमें नहीं करनी हमने लेना है एक basic suit and ready made नहीं लेना हम लोग उसका fabric लेकर आएंगे and stitch करवाएंगे अपने size के according and then उस basic suit को हम लोग style करने वाले है according to a wedding कि शादी में उसको कैसे पहन कर जाएं and यार इस topic को न इस वीडियो में cover करना possible नहीं है वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो इसके लिए हमारी एक dedicated वीडियो आने वाली है so make sure कि आप channel को subscribe करके bell icon दबा दो तक यह वीडियो आप से मिस नहीं हो तो वापस आते हमारे topic पर and यार जो हमारा must have blazer है वो है एक black blazer literally आप इसको किसी भी कर लगे साथ ने बहुत इसी इस्टाइल कर पा होगे and जो लोग मैंने हापर create कर ही है वो है एक casual party के according black blazer, black t-shirt, black denims and साथ में मैंने पहने हुए है white sneakers a neck chain of silver color and साथ एक silver color की watch भी पहनी है and भाई बहुत ही classy outfit लग रहा ही है in fact मैं भी अभी एक रिसेंटी casual party में outfit पहन के रहा था and अगर आप लोगे भी कोई party आने वाली है casual party आने वाली है महाँ पे मस्ते पहन के जाओ एक बड़ी ऐसे photo click कर वाओ instagram पे upload करो and मिरको उसमें tag करो क्योंकि भाई उस photo को repost करेगा आते है हमारे blazer number 2 पर which is a grey blazer and भाई यहाँ पर हमने उसको style कर रहा है थोड़ा सा contrasting way में with all blacks inside and आप लोग देख सकते होगे कितना classy outfit है इसके जो grey से ना बहुत ही बड़ी है किसे भी party में पहन के जाओगे न तो इतना अलग सा ही आपका charm लगेगा and भाई party से अगर बात करें तो एक jacket और है which is a white fleece यह मैंने लिए है from Uniqlo and यह भी जो all blacks के साथ में पेरिंग करी है बहुत ही बड़िया लग रही है मैं इसमें आपको colors recommend करूँँगा white और off-white दोनों अच्छे लगेंगे and dark dress के साथ में pair up करना next level आपकी लुक आईगी black and grey के लावा मैं आप लोगो तीन colors और recommend करूँगा in blazers number one is navy blue then we have wine and beige blazers में ना तीनों ही बहुत versatile रहेंगे अलगर colors के साथ में बहुत easily pair up कर पाऊगे नए looks create कर पाऊगे and एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है जो भी fabric होगा ना blazer का वो चमल थमक वाला नहीं होना चाहिए basic होना चाहिए matti finish में होना चाहिए तभी वो आपको versatility offer करेगा coming on to our final jacket which are your sweatshirt zippers and भाई ये होते हैं हमारे casual day-to-day wear के लिए तो इसमें आदा stress नहीं लेना है कुछ भी design उठा सकते हो जो आपको मन करें वो design पहन सकते हो कोई भी color पहन सकते हो जैसे मैंने आपर पहना हुआ है एक light brown color का zipper which is from Uniqlo and इसको भी हमने once again style करा है with our all blacks and आप लोग देख सकते हो ये outfit कितना super comfortable है and it looks really elegant as well इनके लावाना आप लोग printed jackets भी ले सकते हो जैसे मैंने आप एक camouflage jacket पहनी है which is from Campus Sutra and once again हमने इसको भी style करा है with our all blacks and आप लोग देख सकते हो कि day to day wear में भी ये jackets कितने elegant लगते हैं तो जितने भी looks हमने अभी तक यहाँ पे देखे हैं in a nutshell अगर हम उसके बारे में बात करूँ तो जो jackets की versatility है वो depend करती है on its color and its design so guys इसके साथ हमारी सारी jackets cover हो चुकी है and I'm pretty sure कि आप लोग ने एक चीज़ नोटिस करी होगी कि सारी stylings हमारी थी with either white or black तो अगर आप लोग किसी और color के साथ में styling देखना चाहते हो जैसे mustard हो गया blue हो गया rust हो गया इसक्रा वो सब आपको मिल जाएंगी हमारे instagram page पर in the form of videos and pictures तो वहाँ आप चेक आट कर सकते हो अब एक बहुत important question and I'm 101% sure कि आपके दिमाग में बिल्कुल आया होगा नितिन भाई leather jackets कहा है तो भाई 2021 चल रहा है and मेरे हिसाब से 2021 में leather jacket पे investment बिल्कुल भी worthwhile नहीं है reason being कि कोई भी अच्छी quality leather jacket जो होती है न वो आती है minimum 5000 उपे की and यह मैं बिल्कुल basic design की बात करो हूँ जो कि मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आते अच्छे designs हो है वो इससे उपर ही मिलेंगे and 5000 से कम की कोई अगर jacket है जिसको लोग leather कहते हैं वया तो होता है fox leather या फिर होता है pew जो कि maximum आपका चलेगा 1 season या ज़्यादा से ज़्यादा 2 season क्योंकि उसके बाद उसमें cracks बढ़ने शुरू हो जाएंगे तो मेरे साब से अगर आप एक leather jacket में invest कर रहे हो अच्छी leather jacket में invest कर रहे हो तो वो budget fashion तो नहीं होता इतने में आप लोग ना 2-3 दूसरी कुछ jacket ले सकते हो जितने भी looks हमने आपको इस वीडियो में दिखाएं वो जो उनके similar links हैं आपको नीचे description box में मिल जाएंगे so check out करना चाहो तो आप बिल्कुल कर सकते हो and now time for our announcement हमने हमारी next वीडियो में हमारी classic audience के लिए एक बढ़िया सा giveaway plan करा है तो भई अगर आप लोग चैनल को subscribe कर रहे हो my handle is the classic affair so until next time must check it check it पेनो and अपनी जिस परोसन से आप लोग बात करने में इतना शर्मार है उसको ना के हैशा है बोलो गप्य शप्य मारो, घूम पिर के आओ, पाटी शाटी करो and अगली बारी आके मेरे को बताओ see you in the next video